हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल फूड एंड फिटनेस मैं हूं कीरन आज की इस वेडियो में हम डिसकस करेंगे गरम पानी पीने के बारे में क्या गरम पानी पीने से अनेक बिमारियां दूर होती हैं जैसे डिटॉक्सिफिकेशन पाचन तंतर कब्ज और गले की खराश इससे पहले इंपोर्टन बात अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो फ्रेंड्स आयूर्वेद में पानी को अमरित कहा गया है लेकिन ठंडा पिये या गरम यह जान इस दुरान ठंडा पानी पीने से पाचन तंतर पर बुरा असर पड़ता है ऐसी स्थिती में बोड़ी में विशेले तत्वों का स्थर बढ़ने लगता है वहीं इसके विपरीत गरम पानी बोड़ी की चरबी को गटाने के साथ बोड़ी से विशेले तत्वों को बाहर निक सुबर एक डिटोक्सिफिकेशन गरम पानी पीने से बोड़ी में मुझूद विशेले तत्व बाहर निकल जाते हैं इसके लिए सुबेग गरम पानी में नीबु वै शेहर डाल कर भी पी सकते हैं नमबर 2. पाचन तंतर बहतर गरम पानी पीने से पाचन तंतर में सुधार होने के साथ मेटाबोलिजम बहतर होता है नमबर 3. कब्ज से राहत नियमे तोर पर सुबह गरम पानी पीने से आंतों में रक्ष संचार बहतर होता है इससे पेट साफ रहता है और कब से मुक्ति मिलती है बंदनाक और गले की खराश से परिशान हैं तो गरम पानी पीएं इससे बोड़ी का रख संचार बहतर होने के साथ गले की समस्या भी तूर होती है बंबर 5 दूर होते रेशिज गरम पानी पीने से बोड़ी में पित का स्तर कम होता है इस कान स्किन इंफ्लेमेशन से जूड़ी समस्या जैसे मुहासे रेशिज दूर होते हैं फ्रेंट्स आज मैंने आपको बताया है गरम पानी पीने से अनेग बिमारियां दूर होती हैं प्लीज देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावा दोस्तों अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी और भी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो के बारे में आपको अपडेट मिले Eat Healthy, Stay Fit, Live Happily, Bye Bye